ओम नमः शिवार हर हर महादेश भक्तों वेद पुराणों में वर्णी थे कि शिव ही सत्य हैं शिव ही सुन्दर हैं भग्वान शिव का न कोई आदी है और न कोई अंत आपने वेद पुराणों के माध्यम से भग्वान शिव की अनेका नेक गाथाईं सुनी होंगी भक्तों परन्तु आज मैं उन्ही जटाधारी गंगाधारी और ओघडनाद शिव भोले की ऐसी कुछ गाथाईं आपको सुनाने जा रहा हूं जिससे आप सबका यह विश्वास और भी द्रिण हो जाएगा के मात्र एक लोटा गंगाजल अरपन करने से प्रसन्न हो जाने वाले सदाशिव जैसा दानवीर और कोई नहीं है तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये शंकर भगवान की जे! आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं भक्त जनों पहली कथा दैते राज भस्मा सुर की सुनाता हूँ भस्मा सुर ने अपनी अनन्य भक्ती और हठी योग से शिव भोले नाथ को पसंद किया और वर्दान में यह वर मांगा कि वो जिसके शीश पर हात धरे वो ततकाल भस्म हो जाए जैसे ही भोले नाथ में ततास तु कहा वो पापी वर्दान की सक्टिता जानने है तू भग्वान शिव के सिर पर ही हात रखने को तत पर होने लगा और उन्हें भस्म करने उनके पीछे पीछे भागा तीनों लोकों के आराध्य भगवान भोले नाथ आज स्वयम अपने प्राणों की रक्षा हे तू आगे आगे भाग रहे हैं और पीछे पीछे दैत्य भाग रहा हैं आगे क्या हुआ आईए सुनते हैं पीछे पीछे भागा पापी आगे शिव जी भाग रहे स्रिष्टी के हरता देखो आप स्वयम रेत्य उसे काप रहें भागते भागते विष्णु लोक में शिव शंकर देखो आए ये विष्णु प्राणों को बचाओ शिव शंकर ये बतलाए कैसे विष्णु जीने की थी हाँ कैसे विष्णु जीने की थी रक्षा शिव के प्राण की हसुरों को भी जोवर देते ऐसे करुणा निधान की ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर बगवान की हसुरों को भी जोवर देते ऐसे बया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर के आववाहन पर श्री हरी ने योग निध्रा को त्यागा और तत्काल प्रभाव से मोहिनी का रूप धारण किया और असुर के सन्मुख पहुच गए काम आंध होकर जो ही असुर मोहिनी की ओर लपका तो मोहिनी बने विश्नु जी ने कहा कि पहले तुमें मेरे साथ साथ नित्ति करना होगा जैसे जैसे मैं नाचती जाऊं तुम भी वैसे वैसे मेरे साथ नाचते जाना और मोह वश मोहिनी की ताल पर असुर ताता थाया कर नाचने लगा जैसे जैसे मोहिनी नाचती भस्मा सुर अनुसरण करता जाता और जैसे ही मोहिनी ने नाचते नाचते अपने स्वयम के सिर पर हाथ धरा राक्षस ने भी ऐसा ही कर दिया और भगवान शिव के वर्दान स्वरूप वो तकाल भस्म हो गया इस तरहे मोहिनी रूप में श्रीहरी विश्णु ने शिव शंकर के प्राणों की रक्षा करी जैसे जैसे मोहिनी नाचे असुर भी नाचता जाता था बस माशुर तो मोहिनी की ताल से ताल मिलाता था मोहिनी ने नाचत नाचत अपने सिर पर हात रखा राक्षस ने भी मोहिनी का भक्तों फिर अनुसरन किया भस्न हो गया राक्षस पल में हाँ भस्न हो गया राक्षस पल में वली चढ़ाई प्रान की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाऊं शिर्शंकर बगवान की खस्नों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाऊं दूसरी कथा का प्रसंग इस प्रकार से है भक्तू एक बार मा पारवती भोले नाथ से शिकायत करते हुए कहती है कि लक्ष्नी और ब्रह्मानी तो स्वन के बने महलों में रहती है और मैं इस कैलाश परवत पर मुझे भी एक अच्छा सा सोने का बना हुआ महल चाहिए भोले नाथ ने बहुत समझाया परन्तु मा गौरा नहीं मानी भक्तों गौरा की हट के आगे विवश भोले नाथ ने विश्व कर्मा को आदेश दिया कि वो ऐसी एक स्वण की नगरी बनाए जिसका तोड तीनों लोखों में नाव भगवान शिव के आदेश की देरी थी के विश्व कर्मा ने स्वण की ऐसी ही नगरी निर्मित कर दी मा पारवती ने जब उस नगरी को देखा तो हती प्रसन हो गई तीन लोख में सबसे सुंदर ऐसी नगरी बनवाई नगरी देखी गोराने तो मन ही मन वो हरशाई वेहे प्रवेश की खातिर कोई पंडित भोले बुलवाओ यज्यहवन और पूजा अर्चन ए शिवशंकर करवाओ सबने अनुशंसा की भगतों पिर रावण के नाम की असरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुमें मैं कहा समाओं शिवशंकर बगवान की हसरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हें मैं कता सुनाओं सभी रिशी मुनियों और देवी देवताओं ने शिव शंकर को यही बताया कि भगवन रावन जैसा प्रकांड पंडित तीनों लोपों में नहीं है पतह उसी को ग्रह प्रवेश के पूजन पर आमन्फित करना चाहिए ऐसा ही हुआ भगतों रावन को पूजन हेतु बुलवाया गया और रावन ने भी पूरे विधि विधान से ग्रह प्रवेश का उजन अर्चन संपन्न करवाया परन्तु इतनी सुन्दर स्वन से बनी नगरी को देखकर उसके हिरे में लालच आ गया और उसने भोले नाच से यही स्वन नगरी दक्षिना सवरूप मांग ली दानियों के दानी देवाधी देव भोले नाच ने बिना सोचे विचारे उसे तथास्तु कहकर स्वन से निर्मित नगरी उसके हाथों में सोंप ली हाँ वही स्वण नगरी जो उन्होंने मा गोरा हेतू बनवाई ती एक ही पल में रावण को दक्षिना स्वरूप वो नगरी दान में दे दी इक पल को ना देर लगाई दान में लंका दे डाली आप फकीरी हाल रहयों सबको देते खुश हाली च्वर्ण की नगरी देखो रावण फिर अपने घर ले आया पापी था पर शिवशंकर का भक्त परमगो कहलाया वेद पुराण भी कहते गाथा हाँ वेद पुराण भी कहते गाथा शिवशंकर के दान की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दयान धान की ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं शिवशंकर भगवान की खसरों को भी जोबर देते ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं भक्त जनों भोले नाथ की लीलाओं और कथाओं से तो वेद पुरान पटे पड़े हैं जैसे सागर मंधन के समय विश्पान करना हो और ब्रह्मा जी को वेदों का ज्यान तथा विश्नु जी को महालक्ष्मी प्रदान करना हो ताड का सुर जालंधर जैसे अनेक अनेक असुरों ने भोले नाथ को प्रसंद कर उन से अभय वरदान राप्त किये तो फिर भोले नाथ जो असुरों को भी बर देते हैं क्या आपकी भक्ती से प्रसंद नहीं होंगे भक्तों अवश्य होंगे, कैसे होंगे, आईए आपको बतलाता हूँ इक लोटा गंगा जलसंग में दूद दही घी ले आना चंदन तिलक लगा पिंडी पत पेल पत्र अरपित करना बस इतनी सी भगती परश भोले खुश हैं हो जाते भगतों के भंदार वो भोले अपनी कृपा से भर जाते व्यर्थ जनम नगवाओ भगतों आई घड़ी गुणगान की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं ओ नमः शिवार हर हर महादेश भगतों वेद पुराणों में वर्नी थे कि शिव ही सत्य है शिव ही सुन्दर है भगवान शिव का न कोई आदी है और न कोई अंत आपने वेद पुराणों के माध्यम से भगवान शिव की अनेका नेक गाथाएं सुनी होंगी भगतों परन्तु आज मैं उन्ही जटाधारी गंगाधारी और ओघडनाद शिव भोले की ऐसी कुछ गाथाएं आपको सुनाने जा रहा हूं जिससे आप सबका यह विश्वास और भी द्रिण हो जाएगा के मात्र एक लोटा गंगाजल अरपन करने से प्रसन हो जाने वाले सदाशिव जैसा दानवीर और कोई नहीं है तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये शंकर भगवान की जे आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं भक्त जनों पहली कथा दैते राज भस्मा सुर की सुनाता हूं भस्मा सुर ने अपनी अनन्य भक्ती और हठियोग से शिव भोले नात को प्रसंद किया और वर्दान में यह वर मांगा कि वो जिसके शीश पर हात धरे वो तकाल भस्म हो जाए जैसे ही भोले नात ने तथास तु कहा वो पापी वर्दान की सक्टिता जानने है तू भग्वान शिव के सिर पर ही हाथ रखने को तत पर होने लगा और उन्हें भस्म करने उनके पीछे पीछे भागा तीनों लोकों के आराध्य भग्वान भोले नात आज स्वयम अपने प्राणों की रक्षा है तू आगे आगे भाग रहे हैं और पीछे पीछे डैत्य भाग रहा हैं आगे क्या हुआ आईए सुनते हैं पीछे पीछे भागा पापी आगे शिव जी भाग रहें श्रिष्टी के हरता देखो आप स्वयम रेत्य उसे काप रहें भागते भागते विष्णू लोक में शिव शंकर देखो आए ये विष्णू प्राणों को बचाओ शिव शंकर ये बतलाए कैसे विष्णू जीने की थी रक्षा शिव के प्राण की असरों को भी जोवर देते ऐसे करुना निधान की ऐसे दयान धान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं शिर्शंकर भगवान की असरों को भी जोबर देते ऐसे दयान धान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं शिवशंकर के आववाहन पर श्रीहरी ने योग निद्रा को त्यागा और तकाल प्रभाव से मोहिनी का रूप धारण किया और असर के सन्मुप पहुँच गए काम आंध होकर जो ही असर मोहिनी की ओर लपका तो मोहिनी बने विश्नु जी ने कहा कि पहले तुमें मेरे साथ साथ नित्ति करना होगा जैसे जैसे मैं नाचती जाऊं तुम भी वैसे वैसे मेरे साथ नाचते जाना और मोह वश्न मोहिनी की ताल पर असर ता ता थैया कर नाचने लगा जैसे जैसे मोहिनी नाचती भस्मा सुर अनुसरन करता जाता और जैसे ही मोहिनी ने नाच्टे नाच्टे अपने स्वयम के सिर पर हाथ धरा राक्षस ने भी ऐसा ही कर दिया और भगवान शिव के वर्दान स्वरूप वो तकाल भस्म हो गया इस तरहे मोहिनी रूप में श्रीहरी विष्णु ने शिव शंकर के प्राणों की रक्षा करी जैसे जैसे मोहिनी नाच्टे असुर भी नाच्टा जाता था बस मासुर तो मोहिनी की ताल से ताल मिलाता था मोहिनी ने नाच्ट नाच्टे अपने सिर पर हाथ रखा राक्षस ने भी मोहिनी का भक्तों फिर अनुसरन किया भस्न हो गया राक्षस पल में हाँ भस्न हो गया राक्षस पल में वली चढ़ाई प्रान की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिवशंकर भगवान की खस्नों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं दूसरी कथा का प्रसंग इस प्रकार से है भक्तु एक बार मा पारवती भोले नाथ से शिकायत करते हुए कहती हैं कि लक्ष्मी और ब्रह्मानी तो सुन के बने महलों में रहती हैं और मैं इस कैलाश परवत पर मुझे भी एक अच्छा सा सोने का बना हुआ महल चाहिए भोले नाथ ने बहुत समझाया परन्तु मा गौरा नहीं मानी भक्तों गौरा की हट के आगे विबश भोले नाथ ने विश्व कर्मा को आदेश दिया कि वो ऐसी एक स्वण की नगरी बनाए जिसका तोड तीनों लोखों में ना हुआ भगवान शिव के आदेश की देरी थी के विश्व कर्मा ने स्वण की ऐसी ही नगरी निर्मित कर दी मा पारवती ने जब उस नगरी को देखा तो हती प्रसन हो गई तीन लोक में सबसे सुंदर ऐसी नगरी बनवाई नगरी देखी गोराने तो मन ही मन वो हरशाई रहे प्रवेश की खातिर कोई पंडित भोले बुलवाओ यज्यहवन और पूजा अर्चन ए शिवशंकर करवाओ सबने अनुशंसा की भगतों हाँ सबने अनुशंसा की भगतों फिर रावन के नाम की हसुरों को भी जोवर देते ऐसे दया-निधान की ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं शिवशंकर बगवान की खसरों को भी जोबर देते ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं सभी रिशी मुनियों और देवी देवताओं ने शिवशंकर को यही बताया कि भगवन रावन जैसा प्रकांड पंडित तीनों लोकों में नहीं है पतह उसी को ग्रह प्रवेश के पूजन पर आमन्फित करना चाहिए ऐसा ही हुआ भग्तों रावन को पूजन हेतु बुलवाया गया और रावन ने भी पूरे विधिविधान से ग्रह प्रवेश का पूजन अर्चन संपन्न करवाया परन्तु इतनी सुन्दर स्वर्ण से बनी नगरी को देखकर उसके हिर्रे में लालच आ गया और उसने भोले नाथ से यही स्वर्ण नगरी दक्षिणा स्वरूप माग ली दानियों के दानी देवादी देव भोले नाथ ने बिना सोचे विचारे उसे तथास्तु कहकर स्वर्ण से निर्वित नगरी उसके हाथों में सौप ली हाँ वही स्वण नगरी जो उन्होंने मा गोरा हेतू बनवाई थी एक ही पल में रावण को दक्षिना स्वरूप वो नगरी दान में दे दी इक पल को ना देर लगाई दान में लंका दे डाली आप फकीरी हाल रहयों सबको देते खुश हाली च्वर्ण की नगरी देखो रावण फिर अपने घर ले आया पापी था पर शिवशंकर का भक्त परमगो कहलाया वेद पुराण भी कहते गाथा हाँ वेद पुराण भी कहते गाथा शिवशंकर के दान की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दयान धान की ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिर्शंकर भगवान की खसरों को भी जोगर देते ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं भक्त जनों भोले नाथ की लीलाओं और कथाओं से तो वेद पुरान पटे पड़े हैं जैसे सागर मंधन के समय विश्पान करना हो और ब्रह्मा जी को वेदों का ज्यान तथा विश्नु जी को महालक्ष्मी प्रदान करना हो ताड का सुर जालंधर जैसे अनेक अनेक असुरों ने भोले नाथ को प्रसंद कर उन से अभय वरदान राप्त किये तो फिर भोले नाथ जो असुरों को भी बर देते हैं क्या आपकी भक्ती से प्रसंद नहीं होंगे भक्तों अवश्य होंगे, कैसे होंगे, आईए आपको बतलाता हूँ पिकलोटा गंगा जलसंग में दूद दही घी ले आना चंदन तिलक लगा पिंडी पत पेल पत्र अरपित करना बस इतनी सी भगती परश खोले खुश हैं हो जाते भगतों के भंजार वो भोले अपनी कृपा से भर जाते व्यर्थ जनम नगवाओ भगतों आई घड़ी गुणगान की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिवशंकर बगवान की खसुरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं